हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताऊंगा injection Babimido के बारे में, जो कि एक जाइडस कंपनी का आता है। इस injection के बारे में मैं आपको डिटेल से बताऊंगा, जिसके अंदर साल्ट आते हैं Imidocarb Dipropionate. ये injection 12% आता है। ये injection आपके पशु में क्या काम करता है, कौन सी डिजीज़ में आपको इस पशु में ये injection लगाना चाहिए और ये injection आपके पशु में क्या साइड इफेक्ट भी कर सकता है, कौन सी डिजीज़ में देने से आप इस injection को बड़ी डिजीज़ से आप उन पशुओं को बचा सकते हैं यदि पहले आप उस इस injection को लगा देंगे तो। कहने का मतलब है कि जो ये Babimido जो injection आता है, इस injection के आपके पशु में बहुत ही अच्छे गुण हैं यदि इसे सही और तरीका और सही विधि से इस injection को लगाया जाए तो। वीडियो लंबी भी होगी, वीडियो को स्किप करके मत देखना, वीडियो को पूरी देखना। यदि वीडियो पूरी देखेंगे तो आपको पूरा प्रॉपर नॉलेज मिलेगा, क्योंकि मैं जब भी कोई injection के बारे में या किसी भी बारे में आपको डिटेल से बताता हूं तो वीडियो लंबी ज़रूर होती है, लेकिन डिटेल से बताने की कोशिश मैं करता हूं। तो जो अभी भी इस चैनल पर जो नए आए हैं तो पहले आप इस चैनल को Subscribe कर लें, जो लाल वाला बटन आपको दिख रहा है उसको दबा लें, साथ में आप बेल आइकन को भी दबाएं और उसमें जो ऑल वाला ऑप्शन आता है उसको दबाएं, ताकि भविष्य में आने वाली हर प्रकार की वीडियो की नोटिफिकेशन आपको समय समय पर मिलती रहे। देखो ये Babimido injection, जिसके अंदर मैंने साल्ट बताया आपको Imidocarb Dipropionate, जो साल्ट का जो injection आता है, ये injection यदि आपके पशु में यदि जिस प्रकार से Babesiosis होता है, Babesiosis बोलते हैं उसे हम, यदि आपके पशु में जिस प्रकार से पेशाब के साथ रक्त आता है, खून आता है, आपका पशु जिनका टेम्परेचर हाई हो जाता है, या जिसे हम Tick,mites Fever भी बोलते हैं, यानी यदि आपके पशु का टेम्परेचर हाई हो जाता है और आपके पशु के शरीर के अंदर हीमोग्लोबिन टूट जाता है और आपका पशु एनीमिया में चला जाता है, इससे Babesiosis रोग से आपके पशु की डेथ भी हो जाती है, जो कि ज़्यादातर इस मौसम में सबसे ज़्यादातर ये रोग जो प्रोटोजोआ जनित रोग है ये पशु में देखने को मिलता है। जहाँ पशु को यदि Tick,mites हैं, जू चिचड़ है, वहाँ पर ये रोग बहुत पर्याप्त मात्रा में पाया जाता है। वैसे भी यदि आपके पशु में किसी कारण यदि उसका प्लाज्मा यदि टूट गया है, उसकी वजह से भी आपके पशु में यदि इम्यूनिटी डाउन हो गई है तो उसकी वजह से भी आपके पशु में प्रोटोजोआ जनित रोग हो सकता है। देखो जब भी यदि आपके पशु में Babesiosis होता है तो उसमें क्या सिम्टम्स होते हैं उसके बारे में मेरे चैनल पर एक डिटेल से वीडियो बनी हुई है। फिर भी मैं आपको छोटे छोटे हिंट्स देता हूं कि यदि आपके पशु में जब ये injection लगाया जाता है, यदि आपके पशु में एकाएक टेम्परेचर बढ़ जाता है, क्योंकि जो ये प्रोटोजोआ होते हैं, ये प्रोटोजोआ पशु की जो आरबीसी है उसके अंदर ब्लड के अंदर पाए जाते हैं, तो ये जो है बुखार बहुत तेज़ होती है, तो पशु को तेज़ बुखार होता है, आंखें उसकी लाल हो जाती हैं और पशु में ब्लड की कमी आ जाती है, और यदि Tick,mites लगी हुई है तो वो ब्लड का अवशोषित कर लेती हैं, जिससे आपके पशु में एनीमिया भी हो जाता है और उसके बाद में आपका पशु बहुत कमज़ोर हो जाता है, भूख लगना बंद हो जाती है। तो इस प्रकार के सिम्टम्स आपके पशु में देखने को मिलते हैं। कहने का मतलब है कि Babesiosis रोग के अंतर्गत इसका बहुत बड़ा रोल है। यदि आपका पशु उसके साथ ब्लड मूत्र के साथ, पेशाब के साथ यदि ब्लड डाल रहा है, ब्लड डालता है, खून डाल रहा है, तो भी इसके अंदर इसका बेटर रिजल्ट है। रही बात यदि इस इंजेक्शन को जिस प्रकार से यदि आपके पशु में सर्रा है, तीव्र सा रोग हो जाता है, और जिस प्रकार से Babiosis हर प्रकार के जो हमें घरेलू पशु रखते हैं उनमें हो ही जाता है, ज़्यादातर ये संकर नस्लों में भी होता है और नस्ल में भी ये रोग पाया जाता है। इसी प्रकार जो सर्रा है, तीव्र सा है, इसमें भी इस इंजेक्शन का बहुत बड़ा रोल है। यदि आपके पशु में, जिन पशु में बार बार सरा होता है, तीव्र से की शिकायत होती है, तो जिन क्षेत्रों में बहुत ज़्यादा सरा रोग होता है तो भी आप इस इंजेक्शन से आप उन पशुओं को बचा सकते हैं। देखो, कहने का मतलब है कि एक्टिव प्लाज्मोसिस रोग है, उससे भी आप अपने पशुओं को बचा सकते हैं। देखो, यदि आपके पशु में यदि बार बार, यदि आप सोच रहे हैं कि जिस इस सीजन में यदि आपके पशु को Babiosis हुआ है, जिसमें जहाँ पर यदि आपका पशु रखते हैं वहाँ पर Tick,mites ज़्यादा हैं, यानी जू चींचड़ी वहाँ पर बहुत ज़्यादा हैं और आपके पशु को इस तरह के रोग होते हैं, सरा ज़्यादा होता है, तो इससे बचाने के लिए Babiosis को रोग से पहले रोकथाम के लिए भी आप इस इंजेक्शन का प्रयोग कर सकते हैं। अब इस इंजेक्शन की कितनी डोज देनी चाहिए वो भी मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन कौन से रोग में आपको फर्स्ट इस इंजेक्शन की डोज देनी चाहिए और इसके क्या साइड इफेक्ट होते हैं वो भी बताऊंगा। देखो, इसकी डोज क्या है। यदि आपके पशु में जैसे Babiosis हो गया, जिस प्रकार से Tick,mites बुखार बोलते हैं, जिस जैसे यदि आपके पास पशु चिकित्सक आया और कहा कि जू चिंचड़ी की बुखार हो गई है इसे, तो उसमें उसे ही हम Babiosis बोलते हैं, पेशाब के साथ खून आ रहा है, तो उस स्थिति में आप इस इंजेक्शन की डोज होती है एक एम एल पर सौ के जी बॉडी वेट, यानी एक एम एल ही लगाना है सौ के जी बॉडी वेट पर, इंट्रामस्कुलर व सबकट दो ही रूट से लगता है, न कि इंट्रावेनस। अब इंट्रामस्कुलर व सबकट कैसे लगाया जाता है वो मेरे चैनल पर वीडियो बनी हुई है कैसे लगाया जाता है। तो इंट्रावेनस तो इस इंजेक्शन को बिल्कुल भी प्रयोग न करना, वरना पशु की तुरंत डेथ, टाइम ही नहीं लगेगा। तो आपको इंट्रामस्कुलर व सबकट डोज, एक डोज का और ध्यान रखना है। यदि आपके पशु में जब भी यदि Babiosis हो जाता है, इस रोग से ग्रसित हो जाता है, तो इसकी डोज होती है एक एम एल। यदि आपको अपने पशुओं को यदि Babiosis जो रोग है, यानी जू चिंचड़ी बुखार से यदि आप अपने पशुओं को बचाना चाहते हैं, जिन पशुओं को यदि न हो तो इसकी डोज आप बढ़ा सकते हैं यदि आपका पशु स्वस्थ है। लेकिन हो सकता है कि आपके पशु में इस सीजन में यदि आपके पशु को बार बार इस तरह का रोग होता है, प्रोटोजोआ जनित रोग यदि आपके पशुओं को ज़्यादा होता है, तो उसमें आपको इसकी डोज रखनी है ढाई एम एल, यानी दो पॉइंट पाँच एम एल पर सौ के जी बॉडी वेट। यानी जिस तरह से यदि आपका पशु 200 केजी का है तो उसे 5 एम एल, चार सौ के जी का है तो उसे 10 एम एल इंट्रामस्कुलर व सबकट गाय भैंस में लगाना है। और यदि आपके पशु में ये रोग हो गया तो जिस प्रकार से 500 केजी का बॉडी वेट है तो उसे 5 एम एल ही इंट्रामस्कुलर व सबकट लगाना है। एक और बताना चाहता हूं कि इस इंजेक्शन की आपको इस इंजेक्शन की जो इस तरह का ये इंजेक्शन आता है, ये इस इंजेक्शन की डोज में रखनी है। यदि डोज आप यदि इस पशु को यदि ज़्यादा लगा दी, यदि बॉडी वेट से यदि ज़्यादा लगाती तो आपके पशु की ये इंजेक्शन जान भी ले सकता है। इस बात का आपको ज़रूर ध्यान रखना है, जो मैं आपके लिए मैं बार बार रिपीट भी करता हूँ। जो ये Babimido injection आता है या जो अदर कंपनी के जो इंजेक्शन आते हैं जिसके अंदर का साल्ट हो Imidocarb Dipropionate salt का कोई भी इंजेक्शन हो किसी भी कंपनी का, इस इंजेक्शन को पशु में डोज जो मैंने बताई, यदि रोग हो जाए तो एक एम एल, रोग नहीं हो उसे बचाव के लिए ढाई एम एल आप उस पशु को लगा सकते हैं। अब आप अच्छी तरह से समझ गए हो कि इंजेक्शन क्या करता है। इसी प्रकार यदि आपके पशु में जिस प्रकार से घोड़े हैं, Horse है, उसके अंदर यदि Babiosis हो जाता है, और रही बात एक और बताना चाहता हूँ इस इंजेक्शन की गाय भैंस के लिए, इसको रिपीट की बात है। अब रही बात रिपीट के बारे में बहुत पूछते हैं, तो रिपीट ये इंजेक्शन एक बार लगाने के बाद में उस पशु को आप रिपीट नहीं कर सकते हैं। यानी Babimido injection को एक बार लगा दिया, रिपीट नहीं करना है। ऐसा नहीं है कि आप दो दिन तीन दिन बाद में, इसकी डोज एक बार ही लगती है, एक बार में ही आपके पशु को जो क्या कर लेता है, ये रिकवरी कर लेता है। रिपीट नहीं करना। रिपीट आपको एक महीना या उसके ब्लड की जांच करवानी है कि देखना है कि आपके पशु के आरबीसी के अंदर प्रोटोजोआ है या नहीं, तभी आप इसकी रिपीट एक महीने बाद में ही आप इसको गाय भैंस के अंदर रिपीट कर सकते हैं। एक बात और कान खोल के सुन लेना ये, और नोट भी कर लेना जो ये मैं बातें बता रहा हूँ। रही बात इस इंजेक्शन को आप खुद बिल्कुल भी प्रयोग नहीं करना है। ये इंजेक्शन सिर्फ और सिर्फ पशु चिकित्सक के द्वारा ही आप ये इंजेक्शन लगवाएं, इस बात का आपको ज़रूर ध्यान रखना है, रिपीट नहीं और डोज एक्यूरेट। इसी प्रकार घोड़े के अंतर्गत हो जाता है तो इसकी डोज होती है दो एम एल पर सौ के जी बॉडी वेट। घोड़े के अंदर दो एम एल पर सौ के जी बॉडी वेट होती है और इसको रिपीट भी हम कर सकते हैं। घोड़े में इसको 24 घंटे बाद में रिपीट किया जा सकता है। यदि आपके घोड़े में इस प्रकार की यदि शिकायत है, जो मैंने सिम्टम्स बताए हैं, Babiosis है, ब्लड के पेशाब के साथ खून आ रहा है या जो टेम्परेचर बहुत ज़्यादा हाई हो गया तो। और रही बात डॉग, यदि डॉग के अंतर्गत इस तरह की यदि शिकायत हो जाती है, टेम्परेचर हाई हो जाता है, तो आप उससे एक एम एल पर बीस के जी बॉडी वेट, रूट क्या है इसका, सबकट। और घोड़े में रूट क्या है इसका, Horse के अंतर्गत इसका रूट है ओनली ऑन इंट्रामस्कुलर। घोड़े में इंट्रामस्कुलर लगाना है, डॉग के अंतर्गत आपको लगाना है इसको सबकट, यानी डॉग में लगेगा ये सबकट और डॉग में डोज होगी एक एम एल पर बीस के जी बॉडी वेट। अब आप कहेंगे इस तरह आप बार बार रिपीट क्यों करते हैं? मैं बार बार रिपीट इसलिए करता हूँ कि आपके दिमाग में अच्छी तरह से प्रॉपर नॉलेज हो जाए कि ये इंजेक्शन आपके पशु में क्या काम करता है। मेरा सिर्फ और सिर्फ आपको एक नॉलेज देना है ताकि आपको कहीं पर भी यदि आप फील्ड में काम करें तो आपको ये नॉलेज काम आए। जो मेरी बार बार रिपीट वाली बातें वो दिमाग में आपको चुभती रहें कि कोई भी यदि इंजेक्शन आप प्रयोग करते हैं तो मेरी जो बातें कही होगी वो आपको दिमाग में ज़रूर चुभेंगी, और चुभेंगी का मतलब है कि आपको ज़रूर याद दिलाएंगी कि ये इंजेक्शन की उन्होंने क्या डोज बताई थी, कब रिपीट करना है। अब आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। और रही बात इस इंजेक्शन के साइड इफेक्ट, देखो साइड इफेक्ट ही है इस इंजेक्शन को लगाने के बाद में ये इंजेक्शन जिस प्रकार से इंट्रामस्कुलर लगा दिया तो लगाने के बाद में आपके पशुओं में इससे दर्द भी होता है, सूजन भी आती है और आपके पशु में नाक से डिस्चार्ज भी आता है, यानी नाक से पानी भी आपके पशु में देखने को मिलता है ये इंजेक्शन लगाने के बाद में। ये तो साइड इफेक्ट होते हैं जो आप पशुपालकों को कह सकते हैं कि इंजेक्शन लगाने के बाद में नाक से डिस्चार्ज आएगा, थोड़ा दर्द भी होगा इसको पिट्ठू में या कहीं पर भी यदि आप ये जो इंट्रामस्कुलर इंजेक्शन लगाते हैं तो ये तो है इसके साइड इफेक्ट। रही बात जो प्रेग्नेंट पशु की, ये जो इंजेक्शन है ये इंजेक्शन प्रेगनेंसी सेफ है। यदि आपका पशु प्रेग्नेंट है तो भी आप जो ये Babimido यानी Imidocarb Dipropionate salt ka injection pregnancy safe है, प्रेग्नेंट पशु को लगा सकते हैं। रही बात जो यदि दुधारू पशु को, दुधारू पशु को यदि ये इंजेक्शन लगाते हैं जो दूध देने वाली जो गाय भैंस है तो इसका असर सत्ताईस अट्ठाईस दिन उसके दूध में जरूर रहता है, तो उसके दूध को गर्म करके ये आपको प्रयोग करना है। एक बात आपको डिटेल से मैं बता दी है, कोई भी बात इस वीडियो में मैंने छोड़ी है कि आप मेरे को क्वेश्चन कर सकते हैं कि बार बार देखो ये इंजेक्शन कौन से रोग के अंतर्गत, Babiosis शॉर्ट में बताता हूँ, थिलेरियोसिस, उनसे बचाना है Babiosis तो क्या डोज लगानी चाहिए देख लिया। गाय भैंस के अंतर्गत डोज इंट्रामस्कुलर सबकट, घोड़े के अंतर्गत dose only on intramuscular, dog के अंदर जो कुत्तों के अंतर्गत सबकट इस इंजेक्शन की डोज होती है, प्रेगनेंसी सेफ। और डोज बिल्कुल भी नहीं लगाना। यदि इस इंजेक्शन की और डोज यदि आपके पशु में लगा दी तो आपके पशु की डेथ भी हो सकती है, ये मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ। इसलिए डोज सही और सही तरीके से ही इस इंजेक्शन का आप प्रयोग करें। अब आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे कि ये इंजेक्शन आपके पशु में क्या क्या काम करता है। जो Babimido injection आता है जो आपको स्क्रीन पर भी दिख रहा है इस इंजेक्शन को, और ये इंजेक्शन लगाते समय आप नई सिरिंज व नई नीडल का ही आप प्रयोग करें जिन पशुओं को यदि आप लगा रहे हैं तो। डिटेल से बता दिया गया है। यदि इसी तरह से आपको और भी इंजेक्शन है उनके बारे में मैं आपको जो भी वीडियो बनाता हूँ डिटेल से बताता हूँ। यही एक ऐसा चैनल है जो आपको किसी भी इंजेक्शन के बारे में डिटेल से और सबसे पहले किसी भी इंजेक्शन के बारे में जितने भी इंजेक्शन है सबसे पहले मैं ही आपके लिए एक वीडियो लेकर के आ रहा हूँ ताकि आपको प्रॉपर नॉलेज हो। यदि आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो नीचे जाके आप कमेंट में लिखें। मेरी वीडियो को आप अपने दोस्तों के साथ, पशुपालकों के साथ और मेरे जितने वेटरनरी स्टूडेंट हैं उनके साथ आप इस वीडियो को जितना हो सके शेयर करें। मेरी वीडियो को आप लाइक करें, आपके एक लाइक से मेरे को मोटिवेशन मिलता है और मैं आपके लिए अच्छी से अच्छी और नॉलेजेबल वीडियो आपके लिए हर समय ऐसे लाता रहता हूँ। यदि आपको मैं इतना नॉलेज दे रहा हूँ फ्री में तो आप यार इस चैनल को Subscribe जरूर कर लें ताकि आपको आने वाले समय में वीडियो जरूर मिलती रहे। इसी तरह से आप मेरी वीडियो देखते रहें, इसी तरह से आप मेरे को प्यार देते रहें। Thanks, धन्यवाद।